हेलो दोस्तों, स्वागत है आपके चैनल Rajasthan quiz में। दोस्तों आज हम सेट पंद्रह की बात करेंगे। इस सेट में टोटल पैंतीस क्वेश्चन है, ठीक। आप कमेंट बॉक्स में ये बताएंगे कि आपका पैंतीस में तो कितना करेक्ट हो रहा है। चलिए दोस्तों आज का सेशन स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट से। Rajasthan का जिला, Rajasthan का वो कौन सा जिला है जो उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश के साथ सीमा बनाता है? कौन सा जिला? दोस्तों अगर बात करें बांसवाड़ा की, ठीक, तो ये जो मेरा है किसके किसके संग सीमा बनाता है? मेरा एमपी और गुजरात। सेकंड बात करें मैं भरतपुर, तो भरतपुर जो मेरा ये हरियाणा और किसके साथ? यूपी के साथ, ये भरतपुर। बात करें धौलपुर, तो धौलपुर जो मेरा ये यूपी एंड किसके था? एमपी के साथ। तो इस तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा मेरा? ऑप्शन नंबर ए, जो यूपी और मध्य प्रदेश का Rajasthan का वह जिला है धौलपुर, ठीक, धौलपुर जो है यही बॉर्डर बनाता है एमपी और यूपी के साथ। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। पूछ रहा है जैसे जैसलमेर जिले की मुख्य मुख्यतः मवेशी की नस्ल का नाम बताइए। जैसलमेर जिला जो है मेरा, और पूछ रहा है कौन सी मवेशी जो है पाई जाती है। दोस्तों अगर बात करें गिर की, कांग्रेस, सारे जो मेरे गाय के नस्ल हैं, तो पूछ रहा है कि जैसलमेर में कि कौन सी नस्ल जो है सबसे ज़्यादा पाई जाती है। मेरी पाई जाती हैं Tharparkar, option number B. Next question पे आते हैं। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन पूछ रहा है Rajasthan में भीम सागर सिंचाई परियोजना कहाँ स्थित है? भीम सागर, तो भीम सागर सिंचाई परियोजना में स्थित है कहाँ पे? झालावाड़ में, ऑप्शन नंबर डी। दोस्तों हम सेट में इस सेट में उसी क्वेश्चन को सॉल्व कर रहे हैं जो Rajasthan कंपटीशन के अलग अलग पेपरों में अब तक पूछे गए क्वेश्चन। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन बताना है कि मरु विकास कार्यक्रम डीडीपी लागू किया गया किस सन में? दोस्तों ये हम अपने प्रीवियस वीडियो में बता चुके हैं कि पचहत्तर परसेंट जो होता है साझेदारी इसमें सेंट्रल गवर्नमेंट की और पच्चीस परसेंट जो साझेदारी होती है वो स्टेट गवर्नमेंट की। तो बताना है, ठीक, लागू कब किया गया डीडीपी को? वो लागू किया गया कब? उन्नीस सौ सतहत्तर, उन्नीस सौ अठहत्तर में। नेक्स्ट आपको बताना है कि चांद बावड़ी Rajasthan के किस जिले में स्थित है? जो चांद बावड़ी है, ठीक, Rajasthan के किस जिले में स्थित है?
वो मेरी स्थित है कहाँ पे? दौसा जिले में, ऑप्शन नंबर बी। दोस्तों याद रखेंगे चांद बावड़ी, ये भी बहुत बार पूछा गया कि चांद बावड़ी जो मेरा किस जिले में स्थित है? दौसा जिले में। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, पूछ रहा है डेगाना खाने Rajasthan के किस जिले में स्थित है? जो मेरा डेगाना खाना है, ठीक, खाना का मतलब बात कर रहा है ये डेगाना खाने जैसे खान होती है ना उसकी बात कर रहा है कि Rajasthan के किस जिले में स्थित है ये डेगाना। तो याद रख, याद रखेंगे डेगाना जो मेरा नागौर में। याद ऐसे रख सकते हैं दोस्तों गाना, ठीक, गाना कब होगा? जब नगेड़े बजेंगे। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, पूछा जा रहा है कि कौन से वन जीव अभ्यारण्य में संकटापन्न उड्डयन गिलहरी मिलती हैं? वो कौन सा मेरा जो अभ्यारण्य है जहाँ पे उड़न गिलहरियाँ मिलती हैं, उड़न गिलहरियाँ मिलती हैं, कौन सा अभ्यारण्य है? वो मेरा अभ्यारण्य है सीता माता। याद रखेंगे दोस्तों, ये भी बहुत बार पूछा गया है वो कौन सा अभ्यारण्य है जहाँ पे उड़न गिलहरियाँ मिलती हैं, तो मेरा है सीता माता। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, पूछ रहे हैं आपसे कि Rajasthan की परवन सिंचाई योजना, ठीक, किस जिले में स्थित है? जो मेरे ये परवन सिंचाई योजना है, पूछ रहा है Rajasthan का कौन सा जिला जिला है जो लाभ उठाता है इसका, परवन सिंचाई योजना। दोस्तों बात करेंगे, ठीक, किस जिले में ये कौन सा जिला है जो परवन सिंचाई योजना का लाभ उठाता है, मेरा है कोटा। याद रखेंगे परवन सिंचाई योजना का लाभ जो उठाता है वो कोटा जिला उठाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, पूछ रहा है Rajasthan में रूठी रानी के रूप में कौन सी रानी प्रसिद्ध है? दोस्तों ये भी बहुत बार पूछा गया क्वेश्चन है कि रूठी रानी ही किस किसको कौन सी रानी प्रसिद्ध है रूठी रानी से? कौन सी रानी है? मेरे उमादे। याद रखेंगे ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है। जो मेरी उमादे हैं इन्हीं को हम रूठी रानी के नाम से जानते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, पूछा है रसिक संप्रदाय का प्रवर्तक कौन था? ये जो मेरा रसिक संप्रदाय है, ठीक, इसका प्रवर्तक कौन था? रसिक संप्रदाय। दोस्तों आपको बताना है मेरा ये जो मेरा रसिक संप्रदाय है, ठीक, इसका प्रवर्तक कौन था? कौन था? अचल दास, ठीक, option number A. Next question पे आते हैं, पूछ रहे हैं आपसे कि ताम्रयुग ताम्रयुग स्थल झाडोल कहाँ स्थित है?
दोस्तों इस क्वेश्चन में एक मिनट, मिनट सॉरी माफ़ी चाहता हूँ दोस्तों, ये रसीद संप्रदाय का प्रवर्तक जो है, ठीक, वो मेरे कौन है? अग्रदास है। सॉरी। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। पूछ रहा है कि ताम्रयुग स्थल झाडौल जो है कहाँ पे स्थित है? ये मेरे है उदयपुर में। ऑप्शन नंबर एक करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं दोस्तों, याद रखेंगे जो ताम्रयुग स्थल मेरा झाडौल है वो मेरे कहाँ पे स्थित है? उदयपुर में। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछ रहा है कि Rajasthan में मोटा राजा के नाम से कौन प्रसिद्ध है? दोस्तों ये भी आया हुआ क्वेश्चन है अलग अलग पेपरों में। मोटा राजा को जानते हैं वो कौन है? वो मेरे हैं उदय सिंह। ठीक, मारवाड़ के राजा जो थे उदय सिंह, उनको हम मोटा राजा के नाम से जानते हैं, उदय सिंह को। पूछ रहा है बागड़ की मीरा के नाम से कौन प्रसिद्ध है? जो मेरे बागड़ की मीरा, बताइए। गौरी बाई हैं, भंवरी बाई हैं, कर्मा बाई हैं, या ज्ञानमती बाई हैं? कौन सी बाई हैं जिसे हम बागड़ की मीरा के नाम से प्रसिद्ध हैं? वो वो मेरी हैं कौन? वो मेरी है Gauri Bai. Option number A correct है। दोस्तों इस सेट में हम उसी क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं जो राजस्थान ठीक कंपटीशन में अलग अलग पेपरों में अब तक पूछे गए हों गए क्वेश्चन हो। बताइए इसका कि राजस्थान पर्यटक विकास निगम की स्थापना कब हुई? देखिए दोस्तों, अगर हम बात करें उनतीस नवंबर के जो इलेक्ट्रिकल का पेपर हुआ था उसमें स्थापना दिवस से बहुत बार पूछा गया था, तो उससे रिलेटेड भी मैं क्वेश्चन इस वीडियो में डाला हूँ। ठीक, तो आपको बताना है कि बताइए राजस्थान पर्यटन विकास निगम की स्थापना कब हुई? उम्र कब हुई? 1979 में, अप्रैल 1979 में। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। पूछ रहा है इसमें कि बाला किला कहाँ स्थित है? बाला किला पूछ रहा है कि कहाँ पे है। जो मेरा बाला किला है वो कहाँ पे है? अलवर में है। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है। दोस्तों याद रखेंगे जो बाला किला है मेरा ये अलवर में है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। पूछा जा रहा है कि गैर नृत्य राजस्थान के किस क्षेत्र में प्रचलित है? ये तो आपको पता होगा, गैर नृत्य जो है कौन करता है? वो मेरे करते हैं आदिवासी लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। पूछा जा रहा है कि ललित विग्रह राज के लेखक कौन है? दोस्तों ये भी बहुत बार पूछा गया क्वेश्चन है, ठीक, लेखक से भी क्वेश्चन आ रहे हैं। पूछा जा रहा है कि ललित विग्रह राज इसके लेखक कौन है? ये मेरे कौन है? सोमदेव हैं। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है। ललित विग्रह राज के लेखक कौन है? सोमदेव हैं, याद रखेंगे इसको भी। नेक्स्ट क्वेश्चन पे अशोक परमार की ऊपर माल की जागीर किसके, किसने, किसे प्राप्त है? सॉरी, अशोक पर, परमार की ऊपर माल की जागीर किसे प्राप्त है?
वो किसे पर प्राप्त है? अशोक परमार की ऊपरमाल जागीर वो मेरे प्राप्त है महाराणा सांगा को। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है। महाराणा सांगा को हम अशोक परमार की ऊपरमाला के नाम से जानते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। 1818 ईस्वी में कंपनी की ओर से, जो कौन सी कंपनी? ईस्ट इंडिया कंपनी की ओर से राजपूत राज्यों, ठीक, से संधि करने वाला अधिकारी कौन था? जो अठारह सौ अट्ठानवे, अठारह सौ अट्ठानवे में जो कंपनी की ओर से कौन सा वो अधिकारी था जो राजपूत राज्य से संधि किया था? वो मेरे थे कौन? चार्ल्स मेटकॉफ, याद रखेंगे, ठीक। ये जो थे इन्होंने कंपनी की, यही कंपनी के अधिकारी थे जो राजपूत के राज्यों से संधि किए थे, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। किराए माता मंदिर का निर्माण किसने करवाया? किराए माता मंदिर का निर्माण किसने करवाया? वो मेरे करवाया कि चच ने, याद रखेंगे इसको भी। मेरे जो चच हैं यही ने किराए माता मंदिर का निर्माण करवाया था। किसने? चच ने। आश्रम नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। पूछ रहा है जैत जैत म तोल राठौड़ को किस लोक देवता के नाम से जाना जाता है? आपको बताना है जो मेरे जैत मतोल राठौड़ हैं, ठीक, इनको किस देवता के नाम से जाना जाता है? तो इन्हें जाना जाता है आलम जी के नाम से। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है, आलम जी, ठीक, आलम जी को ही हम जैतमो राठौड़ के नाम, ये जो देवता के नाम से जानते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछ रहा है गीदड़ नृत्य संबंध किस क्षेत्र से है? गीदड़, तो आपको बताना जो गीदड़ नृत्य होता है Rajasthan के किस क्षेत्र में होता है? वो मेरा होता है गीदड़ नृत्य कहाँ पे? शेखावटी में। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है, शेखावटी में, ठीक है, यहीं पे होता है मेरा गीदड़ नृत्य। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। पूछ रहा है पट पटेलिया बिछिया एवं लालर प्रमुख लोकगीत कहाँ की हैं? जो पटेलिया बिछिया एवं लालर हैं, ठीक, पूछ रहे कहाँ के लोकगीत हैं? पटेलिया वो मेरी है आदिवासियों की। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन पूछ रहे हैं आपसे कि इजलास खान की स्थापना किसने की थी? जो इजलास खास है, ठीक, इसकी स्थापना किसने की थी? ये मेरे किए थे कौन? जो इजलास खास है इसकी स्थापना किसने किया था? ये किए थे महाराणा सज्जन सिंह ने। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है, महाराणा सज्जन सिंह ने, यही ने, इन्होंने ही इजलास खास की स्थापना की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। पूछ रहा है बारह देवरा नामक शिव मंदिर कहाँ पे स्थित है? जो मेरा बारह देवरा, याद रखेंगे, बारह देवरा नामक शिव मंदिर कहाँ पे स्थित है?
बारह है। ठीक, कहाँ पे है मेरा है जहाजपुर, याद रखेंगे। जो आप दोस्तों कमेंट बॉक्स में ही बताइए कि जहाजपुर जो है कहाँ पे है। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। पूछा रहा है स्वामी दयानंद सरस्वती द्वारा अठारह सौ तिरासी ईस्वी में परोपकारिणी सभा की स्थापना कहाँ की। दोस्तों ये भी बहुत बार आया हुआ क्वेश्चन है, ठीक, कि परोपकारिणी सभा जो है इसकी स्थापना किसने की, तो बताएंगे किसने की थी, दयानंद सरस्वती। पूछा जा रहा कहाँ किया था, वो मेरे किए थे कहाँ पे परोपकारिणी सभा, वो किए थे कहाँ पे, अलवर में, याद रखेंगे। अलवर में ही परोपकारिणी सभा की स्थापना किए, किए थे कौन, दयाराम साहनी। नेक्स्ट आप क्वेश्चन पे आते हैं। पूछ रहा है अनमेल विवाह और बाल विवाह। दोस्तों याद रखेंगे अनमेल विवाह और बाल विवाह की बात कर रहा <clears throat> सॉरी, निषेध <clears throat> अधिनियम सबसे पहले अलवर में किस वर्ष मनाया गया? जो अनमेल विवाह और बाल विवाह ये दोनों हुआ था, ठीक, सबसे पहले अलवर में हुआ था। पूछ रहा किस वर्ष, तो याद रखेंगे किस वर्ष, 10 दिसंबर 1903 ईस्वी, सॉरी उन्नीस सौ तीन में, 10 दिसंबर 1903 में, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है। दोस्तों याद रखेंगे ये जो मेरा अनमेल और बाल विवाह है, ठीक, इसकी बात कर रहा है, 1903 में मनाया गया। पूछा राजस्थान प्राच्य विद्या प्रतिष्ठान स्थित है, राजस्थान प्राच्य विद्या प्रतिष्ठान स्थित है कहाँ पे, कहाँ पे स्थित है मेरा वो, जोधपुर में, याद रखेंगे, ठीक है, जोधपुर में मेरा है राजस्थान प्राच्य विद्या प्रतिष्ठान स्थित है जोधपुर में। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। पूछ रहा है यहाँ पे कि लाल नाथ जी, चोखनाथ जी और सवाई दास जी तीनों जो हैं किस संप्रदाय से संबंधित हैं? लालनाथ जी और चोखनाथ जी और सवाई दास तीनों जो हैं किस संप्रदाय से संबंधित हैं? वो मेरे हैं जसनाथी थे, याद रखेंगे, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है, जसनाथी समाज से लोग के संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। पूछ रहा है आपसे कि चंपानेर की संधि किस राज्यों के बीच हुई? दोस्तों ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बार बार पूछा गया है कि चंपानेर की संधि बताएंगे। मालवा और गुजरात, याद रखेंगे, मालवा और गुजरात के बीच जो हुई थी यही संधि हुई थी, चंपानेर की संधि, याद रखेंगे, चंपानेर बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। राजस्थान में, राजस्थान में ठीक चुंगी तीर्थ स्थल कहाँ पे है? ये जो चुंगी है, ठीक, कहाँ पे स्थित है राजस्थान में चुंगी तीर्थ स्थित, स्थित कहाँ पे स्थित है चुंगी?
ये मेरा है जैसलमेर में, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है, जैसलमेर में ही चुंगी तीर्थ स्थल स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, पूछ रहा है आपसे कि आमेर राजा बिहारी मल की पुत्री का विवाह अकबर के साथ हुआ था। पूछ रहा कहाँ पे, अब अकबर का विवाह पूछ रहा है कि कहाँ पे हुआ था, किसके साथ? बिहारी मल की पुत्री के साथ हुआ था। बताइए अकबर का विवाह कहाँ पे हुआ था? वो मेरे हुआ था सांबर में, ये तो सबको पता है। आप दोस्तों ये बताएंगे कि अकबर के पत्नी का नाम क्या था। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, पूछ रहा है वर्षा जल संरक्षण लाभप्रद है। बताइए वर्षा जल संरक्षण जो है, ठीक, लाभप्रद है, ये मेरा है भूमि जल स्तर में सुधार के लिए, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, पूछ रहे हैं आपसे कि इंदिरा गांधी, ठीक, नहर की लंबाई की टोटल कितनी है? इंदिरा गांधी नहर की लंबाई कितनी है? वो मेरी कितनी है? 445 किलोमीटर, याद रखेंगे। ये भी बहुत बार पूछा गया है कि इंदिरा गांधी नहर की लंबाई कितनी है, तो बताएंगे 445 किलोमीटर। नेक्स्ट पे आते हैं ऐश्वर्या तेल क्षेत्र। दोस्तों बहुत पेपरों में ऐसे पूछा गया ऐश्वर्या है, ठीक, तो बताएंगे क्या है, वो तेल क्षेत्र के लिए प्रसिद्ध है। पूछ रहा है कौन से जिले में स्थित है ऐश्वर्या तेल क्षेत्र, कहाँ पे है? वो मेरा है बाड़मेर में, याद रखेंगे, बहुत मोस्ट क्वेश्चन है सर, ये बहुत बार पूछा गया है कि ऐश्वर्या तेल क्षेत्र जो है, ठीक, Rajasthan के किस जिले में, तो याद रखेंगे बाड़मेर में। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, आज का लास्ट क्वेश्चन है, ठीक, आपको बताना है, सुमेलित करना है, मिलान करना है। ये जो मेरी बलुई मिट्टी है, ठीक, ये जो बल-, बलुई मिट्टी है Rajasthan में कहाँ कहाँ पाई जाती है? लाल मिट्टी, काली मिट्टी और कछारी मिट्टी, बताएंगे दोस्तों। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेंगे, लाइक भी कर दीजिएगा एंड अपने दोस्तों में शेयर भी कर दीजिएगा, क्योंकि हम इस सेट में उसी क्वेश्चन को सॉल्व करवाते हैं जो Rajasthan जेएन में ठीक आने की पूरी संभावना हो। दोस्तों बताएंगे इसका करेक्ट आंसर बलुई। बलुई मृदा कहाँ पे पाई जाती है दोस्तों? चलिए पहले काली मृदा से स्टार्ट करते हैं। जो मेरी काली मृदा है, आपको पता होगा कि झालावाड़ में, ये अपनी वीडियो में हम इतनी बार रिपीट कर दिए हैं कि काली मृदा झालावाड़ में पाई जाती है। फिर जी कछारी मृदा, ये भी बताएं अपने वीडियो में, कछारी मृदा धौलपुर में, ठीक, देखिए धौलपुर यहाँ पे, ठीक। अब बताइए लाल मृदा, लाल मृदा कहाँ पे है? ये मेरी है उदयपुर है डूंगरपुर। अब बात करेंगे बलुई मृदा, तो बलुई मृदा आप समझ गए बीकानेर में। दोस्तों याद रखेंगे, ठीक, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, बार बार पूछता है कि कछारी मृदा, तो याद रखेंगे कछारी मृदा जो है कोटा, बारा, झालावाड़। फिर पूछेगा काली मृदा, सॉरी सॉरी काली मृदा बात करेगा तो कहेंगे कोटा, बारा, झालावाड़। कछारी मृदा पूछेगा तो कहेंगे टोंक, अलवर, जोधपुर, ठीक। लाल मृदा की बात करेगा उदयपुर और डूंगरपुर। और बलुई मृदा की बात करेगा तो बीकानेर। याद रखेंगे बहुत बार ये पूछा, यही चार मृदा जो मेरी अवेलेबल वहाँ। तो कौन सा ऑप्शन हो जाएगा, कौन सा ऑप्शन हो जाएगा यहाँ पे बताइए? कछारी मृदा, तो कछार सॉरी काली मृदा का फोर, तो देखिए तीन का फोर किसमें है, देखिए बस तीन का फोर इसी ऑप्शन में, ऑप्शन नंबर ए में, तो ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है इसका। चलिए दोस्तों आज का सेशन इसी पे समाप्त करते हैं। अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम समस्या है तो आप कमेंट बॉक्स में जरूर बताएंगे। Thank you for watching. जय हिंद, जय भारत।